हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हमने कल स्टार्ट किया था चैप्टर नंबर सिक्स और उसमें सिक्स पॉइंट वन मैंने आपको बताया था कि सिक्स पॉइंट वन में हमने क्या क्या किया। ओके, नाउ सिक्स पॉइंट वन के बाद अभी सिक्स पॉइंट वन में कुछ क्वेश्चंस और रहते थे तो पहले हम उसको कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक मैंने ये कंप्लीट कर लिए थे और मैंने होमवर्क में दिया था four, five, six, ten, thirteen, fourteen, seventeen and eighteen. Main important बात ये बताई थी कि मैं एक क्वेश्चन का एग्जांपल लेता हूँ कि अगर हमारे पास यहाँ पर मैंने एक मेन पॉइंट बताई थी, अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका साइन क्या हो जाता है, इन इक्वेशंस में चेंज हो जाता है, और या फिर रेसिप्रोकल अगर हम करते हैं तो इन इक्वेशन का, in equation not in equation, in equation का इनइक्वालिटीज़ का जो साइन है वो चेंज हो जाता है। अब हम इसमें कुछ लैंग्वेज वाली प्रॉब्लम्स हैं उसको स्टार्ट करते हैं। सिक्स पॉइंट वन ही है हमारे पास, एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन, ठीक है। सिक्स पॉइंट वन क्वेश्चन है, Ravi obtained seventy and seventy five marks. ठीक है, थोड़ा छोटा इसमें लग रहा होगा तो मैं थोड़ा सा इसको लिख देता हूँ। Exercise six point one question number twenty one, Ravi obtained, Ravi obtained seventy and seventy five marks in first two unit test, first two unit test. Find the minimum, find the minimum marks, उसके कितने मार्क्स आने चाहिए, marks uh, we should get, he should get in third test, in the third test, so that, so, uh, to have an average of, to have an average of at least sixty marks. Ravi obtained seventy and seventy-five marks in the first two test. उसके थ्री टेस्ट हुए। फर्स्ट सॉल्यूशन देखिए, फर्स्ट टेस्ट में जब भी हमारे पास लैंग्वेज वाले क्वेश्चंस आते हैं तो हम क्या करते हैं, उसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना हम उसको शुरू कर देते हैं। उसको हमेशा मैथमेटिकल फॉर्म में आप कीजिए कन्वर्ट, ठीक है। तो फर्स्ट टेस्ट फर्स्ट टेस्ट में मार्क्स, फर्स्ट टेस्ट मार्क्स कितने हैं, how much, 70। सेकेंड टेस्ट यहीं तक दिया था, फर्स्ट टू यूनिट हमने उसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिया 75। Find the minimum mark in third test, तो लेट थर्ड टेस्ट क्या ले लें हम, थर्ड टेस्ट एक्स मार्क्स ले लें, थर्ड टेस्ट के जो मार्क्स हैं। अब उसने कहा find the minimum marks we should get in third test to have an average. Average आ गया। एवरेज हम कैसे फाइंड करते हैं, जो हमारा एवरेज होता है जितने भी हमारा प्लस सम होता है, इन जितने भी टेस्ट हैं एक्स प्लस मीन की तरह आप मानिए, जैसे टेंथ क्लास में मीन अपॉन थ्री, हम जो एवरेज का मतलब होता है मीन, जो हम क्ला-, टेंथ क्लास में करते थे मीन। अब उसने कहा this average should be greater than equal to 60। जो ये एवरेज है वो ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होना चाहिए, 60 होना चाहिए। एक्स प्लस 70 में एटलीस्ट, जब भी हमारे पास एटलीस्ट आएगा, एटलीस्ट का मतलब हमेशा हम greater than equal to use करें। एटमोस्ट आता है तो हम ये चीज़ ध्यान रखना, एटलीस्ट में एटलीस्ट कहीं भी आएगा greater than equal to and at most हम क्या करेंगे लेस देन इक्वल टू, ये हमें यूज़ करने हैं notations. Now x plus seventy five upon three greater than equal to sixty, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, उसने कहा मिनिमम मार्क्स चाहिए, find the minimum marks, find minimum. तो मिनिमम मार्क्स के लिए हमें मिनिमम हमने इसको रख लिया, x plus seventy plus seventy five greater than equal to sixty into three, तो x plus five one forty five greater than equal to one eighty, then x is greater than equal to one eighty minus one forty five, तो x क्या हो गया हमारे पास greater than equal to thirty five. इसका मतलब उसको मिनिमम मार्क्स कितने आने चाहिए, minimum marks should be, minimum marks, minimum marks कितना होना चाहिए, minimum marks should be 35, ठीक है। नाउ मिनिमम कम से कम, अब इससे ग्रेटर है तो मिनिमम तो इतना ही हुए, मिनिमम मतलब कम से कम। ऐसे ही सेम है क्वेश्चन नंबर 21, 21, 21 में कहा है टू रिसीव ए ग्रेड। मैं इसको इसी पे शो करता हूँ, है ना, क्वेश्चंस पे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको।
आपको इजीली पता चल जाएगा, है ना। और बड़ा कर लेते हैं, थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं। क्या क्वेश्चन में कहा है, to receive grade A in a course one must obtain an average of 90 marks. मतलब अगर ए एवरेज, जैसे इस वाले में हमारे 60 कहा था, इसमें कितना कहा 90 मार्क्स, ठीक है। और more in first five examination, first five examination, पाँच एग्जामिनेशन हुए, उसे 90% से ऊपर मार्क्स चाहिए average minimum, one must obtain. अगर सुनीता के फर्स्ट फोर में कहा, जैसे उस वाले में कहा था फर्स्ट टू में है तो थर्ड में हम बताने थे, इसमें फर्स्ट फोर में मार्क्स हमें बोल दिया, तो फर्स्ट फोर में मार्क्स अगर हमारे इतने हैं तो फिफ्थ में कितने होने चाहिए, ठीक है। क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। फर्स्ट फोर में फर्स्ट टेस्ट एवरेज उसने बोल दिया मिनिमम, अ, 21, क्वेश्चन थोड़ा छोटा कर लेते हैं। एवरेज, एवरेज कितना हुआ 90, है ना, to receive grade A average इतना, ठीक है। फर्स्ट टेस्ट में कितने का है, फर्स्ट, अ, फ-, फर्स्ट एग्जाम में, फर्स्ट एग्जाम में उसने कहा है 87, देन सेकंड में 92, थर्ड में, थर्ड एग्जाम में कितना का है 94, एंड द फोर्थ एग्जाम में कितना का है 95। और फिफ्थ में हम क्या ले लें, सपोज फिफ्थ में कितना है एक्स, तो एवरेज उसने कहा average should be minimum, minimum average, average should be greater than equal to 90, इससे मिनिमम इससे और इससे ज़्यादा नंबर आएंगे तो उसको ए ग्रेड मिलेगा, ठीक है। तो हम एवरेज क्या होता है 87 प्लस 92, 87 plus 92 plus 94 plus 95 plus x upon how much 5, greater than equal to 90। अगर हम इन सबको ऐड करते हैं, फाइव और फोर नाइन, नाइन और टू इलेवन, इलेवन और सेवन एटीन, एट आ जाएगा हमारा, ठीक है। फिर, अ, एट आ गया, वन रह गया, नाइन फोर जा thirty three, six eight plus x is greater than equal to ninety into five, ये हो जाएगा हमारे पास थ्री सिक्सटी एट। तो एक्स कितना हुआ greater than equal to four fifty minus three sixty eight, x is greater than equal to how much, four fifty minus sixty eight कितना हुआ, ten minus eight two, four minus fourteen minus six eighty two. तो उसको मिनिमम मार्क्स कितने चाहिएंगे, मिनिमम मार्क्स कितने हो जाएंगे उसके, minimum marks will be एट्टी टू तो आंसर इज़ एट्टी टू। जैसे इसमें थर्टी फाइव मिनिमम हमने ग्रेटर देन इतना आया था तो थर्टी फाइव लिख दिया, मिनिमम इतने होने चाहिए। तो इस तरह लैंग्वेज वाले जितने भी क्वेश्चंस होंगे हम उसको मैथमेटिकल फॉर्म में कन्वर्ट करते जाएँगे एंड सॉल्व करेंगे। देखिए ट्वेंटी थ्री एंड ट्वेंटी फोर लगभग एक जैसा है। ट्वेंटी थ्री, हम ट्वेंटी थ्री स्टार्ट करते हैं। ट्वेंटी थ्री को पहले एक बार हम पढ़ लेते हैं। Find all pair of consecutive consecutive odd positive integer, both of which are smaller than 10 and their sum is more than 11. उसने कहा है कंसेक्यूटिव ऑड, कंसेक्यूटिव कौन से होते हैं? अगर ऑड लिया तो अगर मेरे पास वन है कंसेक्यूटिव, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है ना, ट्वेंटी थ्री हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री स्टार्ट करते हैं, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ट्वेंटी थ्री में ये कहा है consecutive odd integer, consecutive, consecutive numbers, consecutive numbers क्या होते हैं? मान लिया वन है, मान लिया फोर है, फाइव है, ये दोनों कंसेक्यूटिव है, फाइव है, सेवन है, ये फाइव है और सिक्स है, ये हो गए तो कंसेक्यूटिव नंबर्स हो गए। लेकिन अगर मैं कहूँ consecutive, consecutive odd number, odd number बोले चाहे इवन नंबर, तो क्या होगा? अगर एक वन होगा तो दूसरा क्या होगा? थ्री, है ना, या फिर एक थ्री होगा तो दूसरा क्या होगा? फाइव, दोनों में टू का डिफरेंस आता है। तो लेट वन नंबर हम क्या ले लें, दो नंबर उसने कहा है, let one number is equal to x and the other number will be, अगर मुझे, अ, अ, एक्स प्लस टू, अगर एक एक्स है एक टू, और ये बोथ आर ऑड, और ये हमने क्या लिए, बोथ आर ऑड. अगर हम इवन आएगा तो हम उसको चेंज कर देंगे कि हम उसके नेक्स्ट से आगे पीछे लेंगे। Both which are smaller than ten, ये दोनों क्या है, स्मॉलर देन टेन है, x is less than ten है ना, and x plus two less than ten, both are smaller. Condition one, condition one ये कहा है, both are less than, both are less than ten and their sum is more than eleven, condition two.
Their sum is more than 11. Okay, अगर उनका सम मोर देन 11 है तो इसका मतलब x plus x plus 2 is greater than 11। उसने एक इक्वल नहीं कहा, देयर सम, तो two x plus two greater than 11, two x is greater than 11 minus two, two x greater than 9, ये हो जाएगा। And x is greater than nine by two, इसको हम क्या लिखेंगे, x is greater than 4.5। X 4.5 से बड़ा होना चाहिए, तो अगर ये 4.5 से बड़ा है तो अब यहाँ पे हम हिट एंड ट्रायल यूज़ करते हैं। ये x is 4.5 से तो बड़ा है, 10 से छोटा है, और हमें ऑड भी चाहिए, ऑड नंबर, तो क्या होगा, फर्स्ट नंबर क्या होगा, 4.5 से बड़ा 5, सेकेंड नंबर 7, फर्स्ट 5 हो गया और सेकंड क्या हो गया 7, दोनों के दोनों क्या हो गया 10 से तो छोटे हैं। बोथ आर, आप देखिए both are less than 10, यहाँ लिखते हैं both are less than 10, yes, and the sum is greater than, ठीक है, एक, एक आंसर तो ये हो गया आंसर 1। आंसर 2 क्या होगा इसका, दो आंसर होंगे। आंसर 2 क्या होगा, फर्स्ट नंबर क्या हम क्या ले सकते हैं 7, second number 9, both are less than 10, दोनों के दोनों लेस देन 10 है, ऑड भी चाहिए, ऑड नंबर भी चाहिए, लेस देन 10 भी चाहिए, तो डायरेक्टली नंबर निकल जाएंगे। इस तरह हम सॉल्व करेंगे। हो सकता है तीसरा भी हो, आंसर थर्ड देखते हैं। थर्ड में क्या होगा, फर्स्ट नंबर क्या होगा 9, एंड इसका आंसर, थर्ड आंसर भी आ सकता है, first number is 9 and the second number, second number क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर 11। अब ये पॉसिबल नहीं है, इट इज़ नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है, इट इज़ नॉट पॉसिबल। कितना पॉसिबल था 9 और 11, क्यों, because it is greater than, it is greater than 10, ये 10 से बड़ा हो गया। हमें क्या चाहिए था, 10 से छोटा चाहिए था। This should be less than 10, this should be less than 10, है ना, अभी बड़ा हो गया। तो आंसर क्या रहेगा, एक ये आंसर रहेगा, एक ये, और ये नहीं होगा answer. Next question number, uh, Uh, 24, this was the 23 and the 24 same है, आप ट्राई करेंगे, ट्राई it. Now next आता है हमारे पास 24 और दो क्वेश्चन और है, 25 एंड द 26। ये भी बड़े अच्छे क्वेश्चन हैं, इनको भी बताते हैं, अक्सर एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। 25, 25 में क्या कहा है, the longest side of a triangle is, longest side of a triangle, longest side of a triangle is 3 times the shortest time side and the third side is 2 centimeter shorter than longest side. तो longest side को हम x ले लेंगे, shorter को x ले लेंगे, sorry. If the perimeter is at least, perimeter में क्या आ गया, at least, ठीक है। और 26 का ये हिंट गिवन है, ये आप ट्राई करेंगे खुद। 25th में आपको बताता हूँ, क्वेश्चन नंबर 25, 25 है ना। 25th में क्या कहा है हमें, longest side of a triangle is 3 time the shortest side, ठीक है। तो लेट शॉर्टेस्ट साइड क्या ले लें हम, shortest side is equal to x, तो लॉन्गेस्ट साइड क्या हो जाएगा हमारा, longest side will be given है थ्री एक्स। बेटा बुक लेके जब सबको बैठना है, कॉपी लेके, हाँ तो आज मैंने आपको कई बार मैं बता चुका हूँ, कॉपी और बुक लेके आप हमेशा बैठिए साइड में। And the third side, third side हमें क्या कहा है, third side 2 centimetre shorter than the longest side, मतलब लॉन्गेस्ट साइड से 2 सेंटीमीटर शॉर्टेस्ट है, है ना, 2 सेंटीमीटर शॉर्टेस्ट है। तो लॉन्गेस्ट कितना हुआ, लॉन्गेस्ट कितनी थी हमारी, three x minus two. If the perimeter of this perimeter, उसने कहा एटलीस्ट पेरीमीटर कितना का है, perimeter is at least greater than equal to 61। अगर मेरे पास पेरीमीटर कितना हुआ 61, तो ठीक है ले लेते हैं x plus three x plus three x minus two greater than equal to 61। तो three three, uh, six seven x minus two greater than equal to 61, seven x is greater than equal to 61 plus two, seven x is greater than equal to 63, ये हो जाएगा हमारे पास। And x is greater than equal to 63 upon seven, तो x is greater than equal to 9, x क्या हो जाएगा 9। तो मिनिमम साइड हमें चाहिए, मिनिमम शॉर्टेस्ट साइड कितनी हो जाएगी, nine, longest कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स है तो थ्री इंटू नाइन है ना, और third side three centi two centimetre is shorter than third side three x minus two, that means twenty seven minus two, that means twenty five. ये हो गई हमारी थर्ड साइड। तो इस तरह हम मिनिमम से हम फाइंड कर लेंगे। तो हमने आज इस वाली एक्सरसाइज में ट्वेंटी फोर एंड ट्वेंटी फाइव दो क्वेश्चन दिए। अब आगे नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक आता है वो आता है हमारे पास graphical solution, graphical solution of linear inequalities. तो मैं ग्राफिकल सॉल्यूशन कराने से पहले आज क्या करते हैं, हम ग्राफिकल की दो एक्सरसाइज है, उससे पहले हम करते हैं मिसलिनियस, क्योंकि हमारे पास मिसलिनियस में जितने भी क्वेश्चंस हैं मैं आपको दिखा देता हूँ। मिसलिनियस में जितने भी क्वेश्चंस हैं वो हमारे पास इसमें सब ग्राफ के हैं, ग्राफ वाले हम बाद में करते हैं। पहले आज हम क्या करेंगे, मिसलेनियस एक्सरसाइज करेंगे। और मिसलेनियस एक्सरसाइज में जितने भी हमारे पास क्वेश्चंस हैं वे सारे के सारे क्वेश्चंस वन वेरिएबल वाले हैं, ग्राफिकल नहीं हैं। तो क्यों ना हम पहले मिसलेनियस हम कंप्लीट कर लें। इस टाइप के क्वेश्चंस हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस हैं, सारे वही कंप्लीट करते हैं। मिसलेनियस एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। Now miscellaneous, next हमारे पास आते हैं miscellaneous exercise chapter six, six chapter के हम मिसलेनियस एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, है ना। चलिए इसमें स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। इसको थोड़ा सा पहले से जो था वो डिफरेंट तरीके से इसमें लिखा हुआ है। टू इज लेस देन, देखिए किस तरह क्वेश्चन गिवन है, three x minus four less than five. हमें इस क्वेश्चन को करना है। तो हम क्या करते हैं, इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पर इन इक्वेशंस हमारी टू आ जाएंगी। एक बार हमने ये लिया two is less than equal to three x minus four and three x minus four less than equal to five. इस तरह ये थोड़ा हमारा सिंपल हो जाएगा। डायरेक्ट भी कर सकते हैं कुछ बच्चे जो अच्छे हैं, अच्छे जिनको बहुत अच्छे से आता है, अच्छे से मेरा मतलब नहीं है कि बहुत आगे बढ़ गए, ठीक है, जिनको अच्छे से आता है वो डायरेक्ट भी कर सकते हैं, बट सबसे सिंपल भी मैं आपको बता रहा हूँ, कोई घबराने वाली। एक क्वेश्चन ज़रूर आता है एग्जाम में इसमें से, ये कंबाइंड वाला। तो अब क्या होगा, कितना आ जाएगा? टू प्लस फोर, इसको इधर ले जाते हैं थ्री एक्स, और ये हो जाएगा six is greater less than equal to three x. तो हम क्या लिख सकते हैं, x is greater than equal six by three. तो x is greater than equal to क्या हो गया, टू। हम इसको ले सकते हैं x is greater than equal to two. ऐसे ही इसमें three x minus four less than equal to five, three x is less than equal to five plus four and the three x is less than equal to nine and x is less than equal to nine upon three. That means x is less than equal to three. ये हो जाएगा। अब हमारा आंसर क्या होगा? आंसर चेक करने के लिए रियल नंबर लाइन पे चेक करना है, तो हम लोग आंसर चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, टू नंबर लाइन और कहीं यहाँ पर थ्री होगा। अब उसने कहा है x कहीं ज़ीरो होगा, यहाँ पर वन होगा, ज़ीरो होगा, और इस तरह हम x is greater than two, greater than two किधर की साइड होगा, इधर की साइड होगा। X is less than three, x is less than three, less than इधर की साइड होगा, लेस देन थ्री। तो जो दोनों का कॉमन पोर्शन होता है वो हमारा सोल्यूशन होता है। तो हम कैसे लिखेंगे, x is greater than equal to two and less than equal to three, या फिर और हम इसका आंसर ऐसे भी लिख सकते हैं x belongs to two to three intervals की फॉर्म में। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। टू में क्या कहा है, दिस इज मैंने पहले ही लिख लिख लिया है क्वेश्चन नंबर टू। अब दोनों को सेपरेट करते हैं। Six is less than equal to minus three, two x minus four, then minus three, two x minus four less than twelve. Now six less than equal to minus three से मल्टीप्लाई कर दीजिए, minus six x plus twelve. तो सिक्स को इस बार सिक्स एक्स को इधर ले जाइए, less than equal to twelve minus six. तो ये क्या हो जाएगा, six x is less than equal to six and x is less than equal to one. X आ गया हमारे पास less than equal to one. Now multiply minus six x plus twelve less than twelve minus six x less than twelve minus twelve minus six x less than zero. अब यहाँ पर स्पेशल ध्यान देना है। स्पेशल क्या है कि यहाँ माइनस आ गया और यहाँ जीरो आ गया। यहाँ हम बहुत ज़्यादा गलतियाँ करते हैं। क्या गलती करते हैं, मिस्टेक सबसे ज़्यादा हम ये करते हैं कि इसमें आ, आ, सीधा लिख देते हैं x is less than zero. ये रॉन्ग है, दिस इज रॉन्ग।
ठीक है, तो हम करेक्ट कैसे करेंगे, माइनस से मल्टीप्लाई करना है, ये चीज़ ध्यान रखना, मैं हर बार ये बता रहा हूँ। और ये साइन चेंज हो जाएगा and x is greater than zero, x is greater than तो ज़ीरो है and less than equal to one है, ग्रेटर देन ज़ीरो है ये हो जाएगा, लेस देन वन ये हो जाएगा, less than equal to one है ना, less than equal to one ये हो जाएगा, ग्रेटर देन ज़ीरो ये हो जाएगा। तो हमारे पास क्या है, ये पोर्शन आया, तो x जो है ज़ीरो से तो बड़ा है और less than equal to one, या फिर मैं ये लिख सकता हूँ x belongs to zero to one, इसमें ओपन और इस, इसमें क्लोज्ड एंड इसमें open. Next question number third, third start करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या कहा है हमारे पास, थर्ड में कहा है minus three less than equal to four minus seven x by two less than equal to eighteen. Separate कर लेते हैं, minus three less than equal to four minus seven x by two and four minus seven x by two less than equal to eighteen, ये हो जाएगा। एक्स को आप इधर ले आइए, seven x by two less than equal to four plus three है ना, फोर प्लस थ्री हो गया। नाउ सेवन हो जाएगा, seven x is less than equal to seven into two और x is less than equal to seven into two upon seven, x is less than equal to two. ऐसे ही इसमें क्या होगा, minus seven x by two less than equal to eighteen minus four, minus seven x by two less than equal to fourteen, minus seven x less than equal to fourteen into two, twenty eight हो जाएगा। अब माइनस से पहले मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, माइनस से मल्टीप्लाई कीजिए पहले, फिर सेवन से डिवाइड करेंगे, माइनस फोर्टीन इंटू टू। जैसे ही मैं माइनस से करूंगा तो क्या होगा, मेरा साइन चेंज हो जाएगा। क्या लिखेंगे हम, sign this one greater than, यहाँ से ये साइन चेंज हो गया। मैं हर बार साइन इसी तरह बदलता हूँ। X is greater than equal to fourteen into two upon seven and x is क्या हो जाएगा हमारे पास, greater than equal to four. अब x जो है फिर से नंबर लाइन हमारे पास आ गया, टू से तो ग्रेटर है एंड फोर से लेस देन है, तो आंसर क्या आ गया, x is greater than equal to four and less than equal to two, x belongs to two to four. Sorry, ये तो गलत हो गया, इसका तो नो सॉल्यूशन आएगा। मैंने ये ग्रेटर देन की जगह उल्टा लिख दिया। इसमें क्वेश्चन में क्या कहा है, एक्स ये लिया मैंने zero one two three four. क्या कहा है क्वेश्चन में कि x जो है लेस देन टू है, लेस देन टू किधर आएगा, less than two, less than two इधर की साइड। ये गलतियां करते हैं सब बच्चे ज़्यादातर, ये ध्यान रखना जो मैंने अभी किया है, बहुत ज़्यादा गलतियाँ होती है। और, और ये ग्रेटर देन फोर, ठीक है, तो हम ये आंसर लिख देते हैं। अब ये आंसर रॉन्ग है, ये आंसर क्या है, रॉन्ग। ये नहीं लिखना हमें कभी भी इस तरह, जैसे मैंने अभी किया ग्रेटर देन, तो अब ये तो लेस देन था तो इधर वाला लगा दिया, ये वाला था तो इधर लगा दिया, जल्दी जल्दी में जब हम बहुत क्वेश्चंस करते हैं। अब फिर यहाँ पे देखा ये आ गया तो ये बिलोंग कर गया, अब ये तो नंबर लाइन से फोर टू टू, ये तो वैसे ही गलत हो रहा है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी। अब इसमें इधर गया इधर गया, लिख तो देंगे हम ग्रेटर देन टू, लेकिन ये आंसर करेक्ट नहीं। जो दोनों इक्वेशन में सेटिस्फाई करे, ये इधर गया ये इधर गया, there is no common portion. क्या होगा, नो कॉमन पोर्शन। जब ये कॉमन पोर्शन नहीं है तो हम क्या लिखेंगे इसका, नो सॉल्यूशन। तो इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा। ये चीज़ ध्यान रखना कि जब भी हमारे पास ये कॉमन जब तक नहीं आता इन दोनों का, जो एक इन दोनों का, ठीक है, जब तक ये कॉमन नहीं आएगा तो हमारा सॉल्यूशन नहीं होगा। ये चीज़ स्पेशली ध्यान रखना। Now next चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। फोर्थ में क्या कहा है हमारे पास, minus fifteen less than three x minus two upon five less than equal to zero, ये हो जाएगा। एक बार हम ये ले लेते हैं, ये दोनों minus fifteen less than three x minus two upon five, और एक बार हम क्या लेंगे, three x minus two upon five less than equal to zero. Solve कर लेंगे, इधर ले जाएंगे minus fifteen into five less than three x minus six, इसको हम इधर ले जाएंगे, फिफ्टीन बाई फाइव जा seventy five plus six less than equal to three x, minus seventy five plus six कितना आया, minus sixty nine less than थ्री से डिवाइड कर दीजिए तो x is greater than कितना हुआ? थ्री टू जा सिक्स माइनस ट्वेंटी थ्री, ये आ गया हमारे पास, ट्वेंटी थ्री से ग्रेटर है। अब इसमें देखते हैं x minus two less than equal to, इसको लेके zero, x is less than equal to two, twenty three से तो ग्रेटर है, है ना, और टू से लेस देन है, टू यहाँ पर आएगा, कहीं पर ज़ीरो आएगा, कहीं यहाँ पर माइनस ट्वेंटी थ्री कहीं आएगा, छोटे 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 हम बना दें तो ट्वेंटी थ्री से तो ग्रेटर है और टू से क्या है, लेस देन है, बिल्कुल आंसर आएगा, क्यों नहीं आएगा। तो आंसर क्या होगा, x is greater than minus twenty three less than equal to two. हम इसको ओपन रखते हैं और इसको क्लोज्ड, है ना। आंसर किस तरह लिखेंगे, x belongs to minus twenty three to two, ये आंसर हो जाएगा। Now next question number fifth, fifth में थोड़ा सा एक पोर्शन है वो मेरे को बताना जरूरी है। फिफ्थ क्वेश्चन में, फिफ्थ क्वेश्चन में क्या कहा है, minus twelve less than four minus three x minus five और less than equal to two. Question इस तरह है, दोनों को सेपरेट कर लीजिए, एक बार ये एक बार ये लीजिए। Minus twelve less than four minus three x minus five और four minus three x upon minus five less than equal to two, तो ये हो जाएगा minus twelve less than four plus three x upon five, four को इधर ले जाइए, माइनस, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखना। Minus twelve minus four less than three x upon five, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस सिक्सटीन, है ना, ये हो जाएगा। फोर आया, एक बार हमने इसको लिया, एक बार क्वेश्चन एक बार चेक कर लेता हूँ मैं, यस करेक्ट है। तो कितना आया, into five upon three less than three x, तो x, sorry x, x is greater than minus sixteen minus five, sixteen to five minus eighty upon three, ये हमारा हो गया। देखिए ये इधर गया इधर गया तो मैंने साइन भी चेंज की है। ऐसे इस वाले में हम क्या करेंगे, four plus three five by x less than equal to two, three upon five x less than equal to two minus four, है ना, three five, three upon five x less than equal to minus two, तो x क्या होगा हमारा less than equal to minus two into five upon three, तो x क्या हुआ less than equal to minus ten upon three. Okay, अब देखते हैं minus eighty upon three zero, minus ten upon three यहाँ आएगा और माइनस एट्टी अपॉन थ्री कहीं यहाँ पर आएगा, है ना। तो x is greater than minus eighty upon three, greater than हमेशा इधर की साइड और लेस देन हमेशा इधर की साइड। तो आंसर क्या आएगा, x is greater than x, x is greater than minus eighty upon three and less than equal to ten up minus ten upon three. तो x इंटरवल्स की फॉर्म में minus eighty upon three open bracket and minus ten upon three close bracket, ये आ जाएगा इसके, इसके बीच में। Now next question number six, six start करते हैं। सिक्स्थ में क्या कहा है, seven less than equal to three x plus eleven upon two less than equal to eleven. ठीक है, तो एक आई थिंक ये हो जाएगा, इसको हम होमवर्क में रखते हैं सिक्स को, इजी रहेगा, बहुत इजी है, कोई ज़्यादा इतना डिफिकल्टी लेवल नहीं है। अब चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन। सेवन्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, फाइव एक्स, जैसे five x plus one greater than minus twenty four, इसमें अलग अलग सेपरेट हमें दे रखा है, दिया हुआ है हमारे पास ये सेपरेट इस तरह। आप देखिए मैंने दोनों क्वेश्चन लिखे, इसमें हमें सेपरेट करना होता था, इसमें हमें सेपरेट दिया है, तो सीधा दोनों को सॉल्व करना है एंड कंबाइंड वैल्यूज लिख देनी है। Five x plus one greater than minus twenty four, five x is greater than minus twenty four minus one, तो five x is greater than minus twenty five, x is greater than minus twenty five upon five, तो x is greater than minus five, ये हो जाएगा greater than five minus five. अब ऐसे ही है five x minus one less than twenty four, five x less than इधर गया तो ये प्लस हो जाता है twenty four plus one, and the five x is less than twenty five और x is less than twenty five upon five, तो एक्स क्या होगा हमारा लेस देन फाइव। तो greater than minus five, minus five से ग्रेटर देन है, है ना, greater than minus five open आएगा इधर की साइड होगा, और लेस देन फाइव है, लेस देन फाइव क्या होगा इधर की साइड, तो आंसर क्या होगा x is greater than minus five less than five, तो x belongs to minus five to five, इस तरह ये आंसर होगा रियल नंबर। मतलब दोनों इस बार जो आगे क्वेश्चन है सेवन एट नाइन टेन, इनमें सेपरेट हमें दे दिया। जैसे क्वेश्चन नंबर एट है, एट्थ स्टार्ट करते हैं हम। एट्थ, एट्थ में क्या कहा है, two into x minus one less than x plus five and three into x plus two greater than two minus i x. Solve कर लेते हैं simple, two x minus two बहुत सारे किए हैं, बस कंबाइन करके लास्ट वाली हमें नंबर लाइंस का ध्यान रखना है। एक्स को इधर ले जाइए, two x minus x less than five plus two, तो एक्स लेस देन सेवन ये हो जाएगा हमारे पास। ऐसे यहाँ पर थ्री एक्स है ना, three x plus six greater than two minus x, इसको हम इधर ले जाएंगे, three x plus x greater than two minus six, तो four x greater than minus four, तो x is greater than minus four upon four, तो एक्स क्या होगा हमारा ग्रेटर देन माइनस वन, तो माइनस वन से तो बड़ा है, माइनस वन से बड़ा है और सेवन से छोटा है, ओपन आएगा यहाँ पर, माइनस वन से बड़ा है और सेवन से छोटा है, तो आंसर क्या आएगा, x is greater than minus one less than seven. तो आंसर क्या लिखेंगे हम, x belongs to minus one to seven, ये हमारा ओपन इंटरवल हो जाएगा। Now next question number ninth, थोड़ा सा और करेंगे बस। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, नाइन्थ में देखिए three x minus seven greater than two into x minus six, three into x plus two greater than two minus x, दोनों को सेपरेट किया है ना। नाउ किस तरह, three x minus seven greater than two x minus twelve, three x minus two x, two x इधर आ जाएगा एंड सेवन इधर आ जाएगा, है ना। तो x is greater than minus five, x क्या हो जाएगा हमारे पास ग्रेटर देन माइनस फाइव, तो three x plus six greater than two minus x, इसको इधर ले जाएंगे, three x plus x greater than two minus six, तो four x is greater than minus four, तो एक्स क्या हो जाएगा हमारे पास greater than minus four upon four, तो x is greater than minus one. X जो है हमारा माइनस वन से, ओ ओ वेरी गुड सिचुएशन। नाइन्थ क्वेश्चन है हमारे पास, X minus x is greater than minus five, ये माइनस फाइव है और ये minus one. Greater than minus five है वो इधर की साइड होगा, ग्रेटर देन माइनस वन है वो किधर की साइड होगा, वो भी इधर की साइड। तो दोनों का जो कॉमन पोर्शन होगा वो ये होगा, दिस वन। इस बार हमारे पास जो दोनों का कॉमन पोर्शन होगा वो क्या होगा, ये जो ये मैं रेड कर रहा हूँ। अच्छा है ये क्वेश्चन मैंने एक्चुअल में ये क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा यहाँ पर ये रॉन्ग कॉपी कर लिया है, बट यहाँ से रॉन्ग कॉपी करने से भी बेनिफिट हुआ कि हमारे पास एक नया कॉन्सेप्ट भी आ गया। तो हम इसको नाइन्थ ना लिख के एक्स्ट्रा क्वेश्चन लिख देते हैं, है ना, एक्स्ट्रा क्वेश्चन। लेकिन यहाँ पर इसलिए मैं इसको चाहता तो मैं इसको दोबारा नाइन्थ सॉल्व कर सकता, लेकिन यहाँ पे हमारे पास एक नया कॉन्सेप्ट आ गया। क्या नया कॉन्सेप्ट आया? अभी तक क्या हो रहा था, जितने भी थे या तो मेरे पास आ, जैसे ए, एक इधर चला जाता था, एक इधर चला जाता था, आंसर आ गया, और या फिर एक ऐसे ऐसे मार्क हो रहा था या फिर एक ऐसे मार्क हो रहा था तो इधर चला गया। तो इसमें क्या होता था, नो सॉल्यूशन, इसमें मीडियम। अब इस वाले का एक नया ही कॉन्सेप्ट आ गया, x is greater than minus five, greater than minus five इधर की साइड हो गया और ग्रेटर देन माइनस वन इधर की साइड, तो दोनों का कॉमन तो ये हो गया। बच्चे इसको क्या करते हैं, नो सॉल्यूशन लिख देते हैं, जबकि आंसर क्या होगा इसका, x is greater than minus one. तो आंसर हम क्या लिख सकते हैं, x belongs to minus one to infinity, infinity, इस तरह। तो अब आज इतना ही हम पोर्शन रखते हैं। आज हम होमवर्क में देते हैं question number six, nine and ten. Nine ये नहीं था, ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन हो गया था, तो अभी पहले ये लिखते हैं। मिसलेनियस के ये होमवर्क है। और 6.1 के भी हमारे दो क्वेश्चन दिए, एक्सरसाइज 6.1 के कौन से दो क्वेश्चन दिए हैं, question number 24 and 26, 24 and 26। ये आप ट्राई कीजिए, बहुत सिंपल से क्वेश्चन हैं। फिर भी अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आती है, अभी बहुत सारे बच्चों को मैं देखता हूँ पिछले की वीडियो में कि कोई कमेंट नहीं होता, तो आप मेरे को nine eight one eight one five three zero four four पर आप मेरे को प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं। फ़ोन, ये मेरा फ़ोन नंबर है, इसमें आप मेरे को प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। प्रॉब्लम्स व्हाट्सएप नंबर है मेरा ये, फ़ोन का तो पता नहीं उठाए ना उठाए, लेकिन व्हाट्सएप नंबर आप इस पर मेरे को, अगर किसी को कोई भी बच्चे को प्रॉब्लम है तो मेरे को इस नंबर पर आप फ़ोन कर सकते हैं, ठीक है। Thank you very much, आपने इतने सारे क्वेश्चंस किए, अभी और क्वेश्चंस हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम वो क्वेश्चंस करेंगे। अभी ये ग्राफ वाले क्वेश्चंस हैं, ओके। अभी आप इतना कंप्लीट कीजिए। Thank you.